हेलो एवरीवन, आज हम लोग trigonometric फंक्शन में मिसलेनियस एक्सरसाइज करेंगे चैप्टर थ्री पे class 11th। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देख रखा है, prove that this one two cos pi by three cos nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen cos five pi by thirteen equal to zero. तो पहले हम लोग क्या करेंगे, आ, ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया है यहाँ पे। तो पहले क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे two cos C cos D वाला फॉर्मूला लगाएंगे हम लोग। तो two cos C cos D जो होता है हमारे पास वो कितना होता है, cos of C plus D plus cos of कितना, सी माइनस डी। तो सबसे पहले ये वाला फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, two cos C cos of C plus D, इसके बारे में इसको लिख रहे हैं हम लोग ये वाले पार्ट को। तो cos of C plus D यानी कि पाई बाई थर्टीन और plus nine pi by thirteen plus cos of C minus D यानी कि पाई बाई थर्टीन और minus nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen और plus cos of five pi by thirteen. Okay, तो this one is cos ten pi by thirteen हो जाएगा हमारे पास, ten pi by thirteen plus cos minus का एट पाई बाई थर्टीन होगा, but cos of minus theta जो होता है वो कॉस थीटा होता है, इसलिए हम लोग इसको cos of eighteen pi eight pi by thirteen लिख सकते हैं, एट पाई बाई थर्टीन और plus cos three pi by thirteen और plus cos five pi by thirteen. अब इसमें से पेयर किसका बनाएंगे, तो एक्चुअली अगर हम टेन और थ्री वाले को और इसको इसको लेते हैं तो देखो आप टेन प्लस थ्री यहाँ से भी आपका थर्टीन आ जाएगा ऊपर में, ten pi plus three pi thirteen pi, और आपका ये भी एट फाइव एट पाई और प्लस फाइव पाई, ये eight pi plus five pi ये भी थर्टीन पाई हो जाएगा। तो उन दोनों का ही पेयर बनाएंगे। अब cos C plus cos D वाला फॉर्मूला लगाते हैं तो कितना आ जाएगा, two cos C plus D by two, तो टेन पाई बाई थर्टीन और plus three pi by thirteen whole divide by two cos C plus cos D twice cos C plus D by two into cos of कितना हो जाएगा, C minus D by two, C minus D by two यानी कि ten pi by thirteen minus three pi by thirteen whole divide by कितना टू, और प्लस ये दूसरे वाले से करेंगे इस वाले से तो कितना जाएगा two cos two cos eight pi by thirteen again आपका आ जाएगा thirteen pi by thirteen whole divide by two, दोनों को ऐड कर दिया एक डायरेक्टली, और कॉस ऑफ इन दोनों को जब माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास three pi by thirteen whole divide by कितना टू।
तो अब यहाँ से देखा जाए तो ये देखो आप कितना बन जाएगा ऊपर में, ये पाई बन जाएगा हमारा, तो कितना हो जाएगा टू कॉस पाई ऊपर में और नीचे में two, two cos pi by two और कॉस ऑफ ये कितना बन जाएगा हमारे पास seven pi by thirteen, seven pi by thirteen, thirteen times two twenty six plus यहाँ से भी आ जाएगा हमारे पास two cos pi by two और ये आ जाएगा हमारे पास cos of three pi by twenty six. अब एक्चुअली है क्या कि cos pi by two, cos pi by two यहाँ पे भी आ गया तो इसका वैल्यू तो जीरो होता है, तो ये टोटल वैल्यू जो होगा वो कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ओके, तो यही हमें प्रूफ करना था कि इसका वैल्यू जो है वो ज़ीरो के बराबर है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू पे। तो क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास sine x, sine three x plus sine x, sine three x plus sine x into कितना है sine x plus cos three x minus cos x into cos x, cos x. इसका वैल्यू हमें किसके बराबर प्रूफ करना है, ज़ीरो के बराबर। तो चलते हैं यहाँ पे पहले लगा देते हैं sine C plus sine D वाला फॉर्मूला। तो कितना आता है टू साइन, एल एच एस की बात कर रहे हैं, sine C plus sine D कितना होता है two sine sine C plus D by two into cos of C minus D by two, C minus D by two, और इसमें पूरे में मल्टीप्लाई किससे है, साइन एक्स से, और plus cos C minus cos D कितना होता है हमारे पास, माइनस का two sine C plus D by two into कितना होता है हमारे पास sine of C minus D by two, और इस पूरे में मल्टीप्लाई किससे हमारे पास कॉस एक्स से। तो this will be equal to कितना आ जाएगा ये आपका टू साइन टू एक्स और cos x, two sine two x, यहाँ से आ जाएगा आपका कॉस एक्स और बाहर में मल्टीप्लिकेशन किससे है साइन एक्स से। ओके, और यहाँ से आ जाएगा हमारे पास माइनस का two sine two x sine x और ये कॉस एक्स, जहाँ से आपका साइन एक्स आ जाएगा, ये साइन टू एक्स आ जाएगा और ये कॉस एक्स मल्टीप्ली मल्टीप्लाई है हमारे पास। तो साइन टू एक्स यहाँ पे भी है, साइन टू एक्स यहाँ पे भी है, कॉस एक्स यहाँ पे भी है, कॉस एक्स यहाँ पे भी, साइन एक्स यहाँ पे भी, साइन एक्स यहाँ पे भी, दोनों सेम है, कट कुट के क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो सेकंड क्वेश्चन भी आपका प्रूव हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है cos x plus cos y का whole square plus sine x minus sine y का होल स्क्वायर।
Cos x plus cos y का whole square plus sine x minus sine y का whole square equal to four cos square equal to four cos square x plus y by two. ये हमें प्रूव करना है, तो चलिए करते हैं। यहाँ से काम करते हैं, इसको स्क्वायर ही कर देते हैं। एक तो देखो आप तरीका लगा सकते हो कि cos c plus cos d लगा लो, sine c minus sine d लगा लो, या फिर क्या कर सकते हो इसको स्क्वायर भी कर सकते हो। तो ये वाला क्वेश्चन हम लोग स्क्वायर करके कर लेते हैं और अगले वाले में cos c minus cos d sine c minus sine d का फॉर्मूला लगा कर लिया जाएगा। तो इसको जब स्क्वायर करोगे आप एल एच एस में, मतलब ओपन करोगे, तो ये क्या बन जाएगा आपका cos square x plus cos square y और plus two cos x cos y आ जाएगा, two cos x cos y plus इसको स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास sine square x plus sine square y minus two sine x sine y. तो this will be equal to cos square x plus sine square x कितना हो जाएगा one cos square plus sine square y plus one और प्लस अगर इन दोनों को साथ में किया जाए तो देखो टू को अगर बाहर ले लें तो क्या बच जाएगा आपका cos x cos y minus sine x sine y. अब ये किसका फॉर्मूला दिख रहा है आपको, टू प्लस टू टाइम्स ये cos of x plus y का फॉर्मूला है, तो two times cos of x plus y. अब अगर हम लोग यहाँ से टू को बाहर कर लें तो कितना बनेगा हमारे पास one plus cos of x plus y. One plus cos theta क्या होता है two cos square, two cos square theta by two, यानी कि this one. तो कितना आ जाएगा आपका four cos square x plus y by कितना टू। ये अब हमारे पास राइट हैंड साइड था, राइट हैंड साइड था, तो ये भी हमारा प्रूव हो गया। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, cos x minus cos y का whole square. Question number four है हमारे पास cos x minus cos y का whole square plus sine x minus sine y whole square equal to कितना है हमारे पास four sine square x minus y by two, four sine square x minus y by two. तो एक तो आप ऊपर वाले तरीके से कर सकते हो, मतलब ऊपर वाले तरीके में जिस तरीके से हमने एक्सपैंड किया है उस तरीके से एक्सपैंड करके कर सकते हो, और दूसरा आपकी बार क्या कर लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में cos c minus cos d और sine c minus sine d का फॉर्मूला ही यूज़ कर लेते हैं। तो cos c minus cos d का फॉर्मूला कितना होता है हमारे पास, ये होता है this will be equal to minus two sine c plus d by two C plus D by two into sine of कितना? C minus D by two, C minus D by two. इसका क्या है? होल स्क्वायर है, इसका होल स्क्वायर और प्लस हमारे पास ये आ जाएगा sine C minus sine D. Sine C minus sine D कितना होता है? Two sine C minus D by two into कितना? Cos of C plus D by two, C plus D by two. Okay, इसको बाहर कर लेते हैं। अब मतलब इसका भी स्क्वायर है हमारे पास, तो अगर इसको ओपन किया जाए तो कितना बन जाएगा हमारे पास? पहले वाले से बनेगा four sine square x plus y by two sine square x minus y by two plus यहाँ से four sine square x minus y by two और फिर बन जाएगा हमारे पास cos square x plus y by two. Okay, तो इन दोनों में से हमें क्या कॉमन दिख रहा है? हमें कॉमन दिख रहा है four sine square x minus y by two, four sine square x minus y two, उसको बाहर ले लेते हैं। तो four sine square x minus y by two को अगर बाहर करें हम लोग तो अंदर में क्या बच जाएगा हमारे पास? Sine square x plus y by two plus cos square x plus y by two. अब दोनों एंगल सेम हो गया तो एक तरह से cos square theta plus sine square theta लिखा हुआ है, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा? वन। तो बच क्या गया हमारे पास? Four sine square x minus y by two, ये आपका आंसर हो गया, four sine square x minus y by two. अगला करते हैं sine x sine three x five x seven x. Question number five है आपका sine x plus sine three x plus sine five x plus sine seven x is equal to, is equal to है four cos x cos two x, four cos x cos two x sine four x, four cos x cos two x sine four x. हम्म, चलिए करते हैं, एल एच एस उठाते हैं। तो एल एच एस में एक काम करेंगे हम लोग, वो, आ, दोनों पेयर्स उठाएँगे जिसपे कि सम करने पे सेम आ रहा हो। तो यहाँ से पहला और इसको उठाएँगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? फोर एक्स आएगा। पहला और इसको उठाएँगे तो सिक्स एक्स आएगा हमारे पास, मतलब six x by two three x आएगा। लेकिन अगर इसको और इसको उठाते हैं तो x plus seven x, eight x divide by two करेंगे तो फोर एक्स, और थ्री एक्स और फाइव एक्स को लेंगे अगर एक साथ, इन दोनों को एक साथ और इन दोनों को एक साथ, तो यहाँ से भी three x plus five x eight x divide by two करेंगे तो फोर एक्स, दोनों से सेम आ जाएगा। तो क्या करते हैं, इसको sine x plus sine seven x थोड़ा सा रीअरेंज कर देते हैं इसको, और plus sine three x plus sine five x, इसको एक साथ कर लेते हैं। तो this will be equal to sine C plus sine D कितना होता है? Two sine C plus D by two, यानी कि x plus seven x by two into cos of C minus D by two, यानी कि x minus seven x divide by कितना? टू। और ये कितना बन जाएगा हमारे पास sine C plus sine D से? Two sine C plus D by two, five x plus three x by two into cos of कितना बन जाएगा हमारे पास? C minus D by two, C minus D by two, यानी कि three x minus five x divide by कितना? टू। ओके, तो ये बन जाएगा हमारे पास two sine four x sine four x और कॉस माइनस का six x by two minus का थ्री एक्स आएगा, बट कॉस माइनस थीटा जो होता है वो कॉस थीटा के बराबर होता है, तो कॉस थ्री एक्स हम लिख सकते हैं। टू साइन यहाँ से भी हमारे पास आ जाएगा फोर एक्स और ये कितना आ जाएगा three x minus two x five x minus का two x by two, cos of minus x, लेकिन उसको अगर ये कर दिया जाए तो कॉस ऑफ एक्स हो जाएगा हमारे पास। ओके, अब टू साइन फोर एक्स को बाहर ले लेते हैं, यहाँ से टू साइन फोर एक्स को बाहर अगर ले लिया जाए तो आपका अंदर में क्या बच जाएगा, cos three x plus cos x. अब cos C plus cos D वाला फॉर्मूला लगा देते हैं यहाँ पे, तो टू साइन फोर एक्स क्या होता है इसका two cos C plus cos D twice cos C plus D by two C plus D by two into cos of C minus D divide by two. तो this will be equal to two sine four x into two, ये कितना आ जाएगा आपका कॉस टू एक्स इंटू ये कॉस कितना आ जाएगा हमारे पास एक्स। तो टोटल क्या हो गया हमारे पास four sine four x into cos two x into कितना cos x. This is the answer. मतलब राइट हैंड साइड जो था वो हमारा यही था, प्रूव कर दिया हमने। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास sine seven x plus sine five x, sine seven x plus sine five x और प्लस है हमारे पास sine nine x plus sine three x whole divided by cos seven x plus cos five x और कॉस नाइन एक्स मतलब कॉस में है cos seven x plus cos five x और plus cos nine x plus cos three x, this is equal to tan six x है, ये हमें प्रूव करना है। हम्म, टेन सिक्स एक्स के बराबर प्रूव करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। एल एच एस उठाते हैं हम लोग। एल एच एस में sine C plus sine D करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, two sine C plus D by two into cos of C minus D by two, okay, plus sine C plus sine D, two sine C plus D by two into cos of कितना हो जाएगा हमारे पास, C minus D by two, यानी कि nine x minus three x divide by two. Okay, numerator हो गया हमारा। डिनोमिनेटर पार्ट पे आते हैं। डिनोमिनेटर पार्ट में क्या आएगा, cos C plus cos D, तो two cos C plus D by two, फिर हो जाएगा हमारे पास cos of C minus D by two, okay, and यहाँ से आ जाएगा हमारे पास two cos C plus D by two and फिर cos of C minus D by two, यानी कि nine x minus three x divide by two. बस फॉर्मूला लगा देना है हमें। तो this will be equal to कितना जाएगा, two sine six x, sine six x cos of x plus two sine six x again, और कॉस ऑफ कितना जाएगा, nine x minus three x, six x by two cos three x whole divided by two cos six x यहाँ से आ जाएगा हमारे पास, यहाँ से फिर आ जाएगा कॉस एक्स और plus two cos six x और फिर आ जाएगा हमारे पास again cos three x, cos three x. अब ऊपर और नीचे में एक चीज़, ऊपर में कॉमन दिख रहा है क्या, टू साइन सिक्स एक्स, तो अगर इसको बाहर ले लिया जाए तो अंदर में क्या बच जाएगा हमारे पास, cos x plus cos three x whole divided by two cos six x times cos x plus cos three x. ये कैंसिल आउट हो गया, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, और cos six x by sine six x by cos six x कितना हो गया आपका, टेन सिक्स एक्स। तो ये भी हमारा प्रूव हो गया। क्वेश्चन नंबर कौन सा था, ये सिक्स था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Sine three x plus sine two x minus sine x.
Sine three x plus sine two x minus sine x is equal to four sine x cos x by two, four sine x cos x by two, cos three x by two. आते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में किसको किसको उठाया जाए, तो अगर हम पहले और दूसरे को उठाते हैं तो कुछ फ्रैक्शन में बन जाएगा, फाइव एक्स बाई टू बनेगा। लेकिन अगर इसको और इसको उठाते हैं ना तो फ्रैक्शन नहीं आएगा हमारा। तो हम एक काम करते हैं, इन दोनों को एक साथ लेंगे और प्लस कितना, साइन टू एक्स। ओके, तो this will be sine C minus sine D कितना हो जाएगा, two sine C minus D by two into कितना हो जाएगा, cos of C plus D by two और प्लस कितना, sine of two x. This will be equal to two sine, यह आ जाएगा एक्स और यह आ जाएगा cos two x, cos two x और प्लस कितना हो जाएगा हमारे पास, sine two x. Okay, two sine x, sine C minus sine D करने से two sine C minus D by two cos C plus D by two plus sine two x. Okay, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा है ना, एक मिनट, ना ना ठीक है। एक्चुअली साइन टू एक्स को हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं ना, इसलिए हमको दिख नहीं रहा था actually. Two sine x cos two x और प्लस साइन टू एक्स को क्या लिख देते हैं, two sine x cos x. तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से टू साइन एक्स को बाहर कर सकते हैं। अगर टू साइन एक्स को बाहर किया जाए तो अंदर में क्या बचेगा हमारा, कॉस टू एक्स और प्लस कितना, cos x, cos two x plus cos x. तो cos C plus cos D वाला फॉर्मूला लगा देते हैं, तो this will be, चलो आ गया फिर, this will be two sine x और cos C plus cos D क्या होता है हमारे पास, two cos C plus D by two और cos of C minus D by two. तो आपका एक कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा two two four, four sine x, ये हो जाएगा आपका cos of three x by two और ये हो जाएगा cos of x by two equal to R H S. ये था ना four sine x, four sine x cos x by two cos three x by two, हाँ बिल्कुल सही है।
तो ये बन गया आपका। आते हैं अगले क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट पे। Find sin x by two cos x by two tan x by two in each of the following. Tan x is equal to minus four by three x in quadrant two. Tan x का जो वैल्यू दिया हुआ है हमारे पास, tan x का वैल्यू वो कितना दिया हुआ है, माइनस का four by three, minus four by three. और क्वाड्रेंट कौन है, एक्स कौन से क्वाड्रेंट में है हमारे पास, सेकंड क्वाड्रेंट। ओके, तो देखो आ, करेंगे कैसे यहाँ से हम लोग, टेन एक्स का फॉर्मूला दिया हुआ है तो एक्स बाई टू के टर्म्स में लेके आना है, यानी कि इसको इसके हाफ से रिलेट करना है। तो टेन में टेन टेन के किसी एंगल को उसके हाफ से रिलेट करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, वो कौन सा फॉर्मूला होता है, tan two theta is equal to two tan theta upon कितना होता है, one minus tan square theta. Two tan theta upon one minus tan square theta होता है। तो अगर हम यहाँ पे टेन एक्स कर दें, यानी कि इसका हाफ कर दें, तो बाकी जगह भी हाफ करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा two tan x by two divide by one minus कितना, tan square x by two. तो यही फॉर्मूला यूज कर लेते हैं यहाँ पे। टेन एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस का four by three, minus four by three equal to two tan x by two divide by one minus tan square x by two. अब एक काम करते हैं, यहाँ से टेन एक्स बाई टू को बार बार लिखना ना पड़े, उसकी जगह पे हम टी रख देते हैं। तो टी रख दिया जाए तो this will be minus four by three equal to two t divide by one minus t square. Multiply करते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, four t square minus four equal to कितना, सिक्स टी। तो four t square minus six t minus four equal to zero. थोड़ा सा इजी कर लेते हैं टू से डिवाइड करके, तो this will be two t square minus three t minus two equal to zero. Two t square minus four t और plus t minus two equal to zero. यहाँ से अगर टू टी को बाहर किया जाए तो this will be t minus two और प्लस वन को बाहर किया जाए तो t minus two equal to कितना, ज़ीरो। तो टी के दो वैल्यूज आ जाएंगे आपके यहाँ से, एक तो टू आ जाएगा और एक आ जाएगा माइनस का one by two. Okay, that implies कि टेन एक्स बाई टू का वैल्यू आ गया हमारे पास दो, टेन एक्स बाई टू का वैल्यू आ गया एक तो टू और एक टेन एक्स बाई टू का वैल्यू आ गया हमारे पास कितना, माइनस का वन बाई टू। अब दोनों में से कौन सा होगा वो कैसे पता करेंगे, तो आपको देखो कि एक्स जो दिया है वो सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो इस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो इस क्वाड्रेंट में कहाँ से कहाँ तक लाई करते हैं? यहाँ से ये होता है हमारे पास पाई बाई टू होता है और ये पाई होता है। तो इसका मतलब ये है कि x जो है वो पाई बाई टू से लेकर और पाई के बीच में है। तो अगर हम इसमें टू से डिवाइड करें, टू से डिवाइड करें तो इधर कितना हो जाएगा? इधर हो जाएगा पाई बाई फोर और इधर हो जाएगा पाई बाई टू। तो पाई बाई फोर से पाई बाई टू तो आपका फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाएगा। इसका मतलब कि एक्स बाई टू जो है ये आपका फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में है। अब फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में tan क्या होता है? फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में अगर देखा जाए तो A S T C, first quadrant में तो सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, तो tan भी पॉजिटिव ही होना चाहिए, तो इसलिए ये वाला एक्सेप्ट कर लेंगे, ये वाला रिजेक्ट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि tan जो होगा in first quadrant, in first quadrant tan theta जो होता है वो क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो हमारे पास tan x by two का वैल्यू निकल के आ गया कितना? Two. Tan x by two का जो वैल्यू है वो टू हमारा निकल के आ चुका है। ओके, अब बाकी कुछ पता करते हैं। तो देखो बाकी कुछ पता करने के लिए ना आप एक तो फॉर्मूला लगा सकते हो, जैसे tan स्क्वायर थीटा जो होता है वो वन प्लस मतलब tan स्क्वायर थीटा जो होगा हमारे पास वो sec square theta minus one, तो वहाँ से सेक थीटा निकालोगे, सेक थीटा का रेसिप्रोकल ले लोगे तो कॉस थीटा आ जाएगा। एक और तरीका होता है कि आप क्या करो ना कि इससे एक ट्रायंगल बना लो। मान लेते हैं कि ये वाला जो एंगल है वो एक्स बाई टू है, ठीक है। तो tan x by two का मतलब क्या होता है? परपेंडिकुलर और बाई कितना बेस, तो इसको टू ले लेते हैं, इसको वन ले लेते हैं। तो अगर ये टू हो गया और ये वन हो गया तो ये कितना हो जाएगा आपका? रूट ओवर टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी कि ये रूट ओवर कितना है? फाइव के बराबर है। अब यहाँ से cos x by two sine x by two आप डायरेक्टली निकाल सकते हो। कॉस एक्स बाई टू कितना होगा आपका? बेस बाई हाइपोटेनियस, यानी कि one by root over five, और जो साइन एक्स बाई टू होगा आपका वो कितना हो जाएगा? Two by root over five. अब एक काम करते हैं, अब देखते हैं कि हमारा कॉस जो होगा और साइन जो होगा वो पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। तो since cos x by two जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, तो ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव। तो हमारे पास सारे के सारे निकल के आ गए। टेन एक्स बाई टू कितना निकल के आया हमारे पास? टेन एक्स बाई टू जो निकल के आया वो कितना निकल के आ गया? Two. Cos x by two जो निकल के आया वो वन बाई रूट फाइव निकल के आया, और जो हमारा साइन एक्स बाई टू निकल के आया है this is two by root over five. तो ये हमारे पास सारे के सारे निकल के आ गए two by root over five. हाँ बिल्कुल सही है। ओके, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कॉस एक्स का वैल्यू दे के रखा है माइनस का one by three, x is quadrant three. Cos x का वैल्यू जो है नाइन, ये हाँ नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन है। कॉस एक्स का वैल्यू है माइनस वन बाई थ्री, Cos x equal to minus three और एक्स क्वाड्रेंट कौन सा है? थर्ड क्वाड्रेंट ओके अब कॉस एक्स को इसके हाफ से रिलेट करना है तो हाफ से रिलेट करने वाला फॉर्मूला हमारा कौन सा होता है? तो कॉस टू एक्स वाला फॉर्मूला अगर लिया जाए तो हम यहाँ से ये ले सकते हैं two cos square x minus one two cos square x minus one. आप चाहे तो इसको इससे भी कर सकते हैं, वन माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स तो आपका यहाँ से साइन वाला जो होगा वो निकल के आ जाएगा, या फिर कॉस टू थीटा जो होता है एक और होता है हमारे पास one minus tan square x upon one plus tan square x. तो आप इनमें से कुछ भी यूज़ करोगे ना तो कॉस एक्स की जगह जब आप एक्स टू एक्स की जगह पे जब आप एक्स रखोगे तो इधर में आपका x by two x by two x by two वाला बन जाएगा। तो आप तीनों में से कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो। तो हम लोग कोई भी एक यूज़ कर लेते हैं, जैसे मान लेते हैं चलो इसी को यूज़ कर लेते हैं। तो हमारे पास कॉस एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, अगर टू एक्स का हाफ कर दिया तो, तो one minus two sine square x by two हो जाएगा हमारे पास। अब कॉस एक्स का वैल्यू उसने देख रखा है माइनस का वन बाई थ्री, ये माइनस का वन बाई थ्री है is equal to one minus two sine square x by two. तो two sine square x by two जो होगा हमारे पास one plus one by three यानी कितना आ जाएगा फोर बाई थ्री, टू से टू कैंसिल आउट हो गया हमारा। तो हमारे पास sine square x by two जो आया वो कितना आ गया टू बाई थ्री। तो साइन एक्स बाई टू कितना आएगा हमारे पास, साइन एक्स बाई टू जो होगा plus minus root two by two by two by three. अब यहाँ पे और प्लस होगा या फिर माइनस होगा तो उसकी बात कर लेते हैं। साइन एक्स बाई टू जो है वो root over two by three होगा या फिर माइनस का root over two by three होगा, पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा उसकी बात करते हैं। तो देखो एक्स क्या दिया हुआ है कि एक्स जो है वो थर्ड क्वाड्रेंट में है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में कहाँ से कहाँ तक आता है, पाई से लेके three pi by two, pi से लेके और थ्री पाई बाई टू तक। तो जब हम एक्स में टू से डिवाइड करेंगे, एक्स में टू से डिवाइड करेंगे तो इधर जब करें तो ये पाई बाई टू हो जाएगा और इधर कितना आ जाएगा हमारे पास थ्री पाई बाई एट हो जाएगा हमारे पास। तो पाई बाई टू से थ्री पाई बाई एट कौन से क्वाड्रेंट में पहुंच गए, सेकंड क्वाड्रेंट। तो इसका मतलब ये वाला जो एंगल है हमारा वो कौन से क्वाड्रेंट में होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में। अब सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो ये वाला एक्सेप्ट कर लेंगे और इसको रिजेक्ट कर देंगे। क्या, since since sine theta is positive in second quadrant, second quadrant में साइन थीटा जो होता है वो क्या है, पॉजिटिव होता है, तो इसलिए क्या कर देंगे उसको रिजेक्ट कर देंगे। अब हमारा साइन थीटा निकल के आ चुका है।
अच्छा सब में यही पता करना था ना। साइन एक्स बाई टू हमारा निकल के आ चुका है और वो कितना आया है, root two by root over कितना, थ्री। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक ट्रायंगल बना लेते हैं वापस से। आप क्या करो, एक ट्रायंगल बना लो। ट्रायंगल बनाओगे तो ये मान लेते हैं एक्स बाई टू है, तो root over two by root over three, तो root over two root over three ये होगा हमारे पास, तो ये कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा आपका, ठीक है। करोगे तभी आएगा ये root over two root over three. अब कॉस एक्स बाई टू निकालते हैं यहाँ से, तो कॉस एक्स बाई टू कितना हो जाएगा आपका, वन बाई रूट ओवर थ्री, और टेन एक्स बाई टू कितना होगा आपका, वो हो जाएगा रूट टू। अब एक चीज़ यहाँ पे हमें देखने की ज़रूरत है कि एक्स बाई टू जो है, एक्स बाई टू जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में है, और सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा टेन, टेन भी निगेटिव होता है और कॉस भी निगेटिव होता है, तो हमें क्या करना होगा, माइनस लगाना होगा। हमें यहाँ पे भी माइनस लगाना होगा और यहाँ पे भी माइनस लगाना होगा। ओके, तो टेन एक्स बाई टू जो होगा वो हमारे पास ये हो जाएगा माइनस का this one. अच्छा ये कितना था, root two by root three, और कॉस एक्स बाई टू जो होगा हमारे पास माइनस का वन बाई रूट थ्री। हाँ बिल्कुल सही है, तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, आप चाहो तो यहाँ से अब जैसे साइन एक्स बाई टू है हमारे पास, ठीक है, तो साइन एक्स बाई टू से आप क्या करो कि साइन टू एक्स वाला फॉर्मूला, मतलब आप क्या कर सकते हो यहाँ से cos square theta plus sine square theta वाला लगा लो कि cos square x by two plus sine square x by two का वैल्यू कितना है, root two by root over three. तो सॉरी ये वन होता है ना, हाँ ये वन होगा हमारे पास। अब साइन एक्स बाई टू का वैल्यू यहाँ से उठा के रख देंगे हम लोग, तो कॉस एक्स बाई टू का आपका दो वैल्यू आएगा, एक पॉजिटिव में आएगा एक निगेटिव में आएगा, तो उसमें से कौन सा एक्सेप्ट होगा वो हम लोग क्वाड्रेंट के हिसाब से देख लेंगे। चलो इसको एक एक बता देते हैं आपको कि कॉस स्क्वायर इस, इसकी बात कर रहे हैं, तो cos square x by two जो होगा हमारे पास वो कित सॉरी और प्लस का sine square x by two, तो sine square x by two कितना हो जाएगा, two by three, this will be two by three equal to कितना, वन। तो आपका यहाँ से आ गया cos square x by two का value one minus two by three one by three, तो यहाँ से कॉस एक्स बाई टू का वैल्यू कितना कितना आ गया, plus minus one by root three. अब सिंस एक्स बाई टू जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो कॉस क्या होगा, negative, hence, hence cos x by two जो है that will be what, negative वाला, माइनस का वन बाई रूट थ्री। तो देखो आपका यहाँ से भी वही निकल के आया है और यहाँ से भी वही निकल के आया है, तो आप दोनों में से कहीं से भी कर सकते हो, उस पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ओके, आते हैं अगले क्वेश्चन पे, और अगला हमारे पास साइन एक्स का वैल्यू वन बाई फोर है, एक्स क्वाड्रेंट टू में है।
एक्स कौन से क्वाड्रेंट में हमारे पास, सेकंड क्वाड्रेंट में। ओके, तो चलिए करते हैं, एक्स बाई टू पे लेके आना है हमें, तो साइन एक्स हमारा दिया हुआ है, तो हम लोग एक्स बाई टू पे कैसे लेके आ सकते हैं, एक काम करते हैं यहाँ से टैन वाला फॉर्मूला लेके आते हैं। तो देखो साइन टू एक्स जो होता है हमारे पास, साइन टू एक्स जो होता है वो क्या होता है, टू टेन एक्स अपॉन कितना होता है, one plus tan square x, tan square x. तो अगर हम यहाँ पे साइन एक्स कर दें, यानी कि इस एंगल का हाफ कर दें, तो हमारा इधर भी हाफ हो जाएगा, यानी कि this will be two tan square x by two whole divide by one plus tan square x by two. Okay, अब साइन एक्स का वैल्यू उसने दे के रखा है one by four, one by four equal to two t square divide by one plus t square. हमने क्या कर लिया, टेन एक्स बाई टू को टी रख दिया। ओके, सॉल्व करेंगे तो one plus t square equal to कितना आ जाएगा, एट टी स्क्वायर। अच्छा ऐसा बन रहा है क्या, तो हमारे पास यहाँ से कुछ गलती तो नहीं हुआ ना, साइन एक्स का वैल्यू वन बाई फोर दे के रखा है, तो two tan x upon two tan x by two upon one plus tan square x by two से करेंगे। ओ sorry sorry sorry, two tan x by two होता ना, टू यहाँ पे स्क्वायर नहीं होगा, लगा था कुछ तो गलती हो रहा है। हम्म, तो ये आपका टी हो जाएगा, तो this will be eight t square minus t minus one equal to कितना, ज़ीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। अब इसको फैक्टराइज आप कर सकते हो, नहीं फैक्टराइज नहीं होगा आपका, ठीक है, फैक्टराइज नहीं करेंगे तो फिर फॉर्मूला निकालेंगे कैसे, टी इक्वल टू करके, ठीक है। टी इक्वल टू करोगे तो कितना होगा, मतलब क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा के, तो माइनस का बी यानी कि one plus minus root over b square, b square कितना होगा वन माइनस का फोर इंटू ए इंटू सी और होल डिवाइड बाई कितना होता है हमारे पास, होल डिवाइड बाई आता है टू ए, यानी कि टू इंटू एट माइनस का b plus minus root over b square minus four a c, हाँ सही है। तो this will be equal to what, one plus minus root over कितना हो जाएगा हमारे पास, आठ छः अड़तालीस और एक उनचास, नहीं सॉरी आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और एक तैंतीस, इतना गंदा सा आंसर।
Two tan theta upon one plus tan square theta, तो एट टी स्क्वायर, ओह सॉरी, नहीं इतना गंदा इसकी वजह से आ रहा है ना, क्योंकि ये तो हमारे पास कितना होगा, T square plus one equal to eight T होगा ना, इसकी वजह से कंफ्यूजन हुआ। हम्म, चलिए, तो this one will be T square minus eight T plus one equal to zero. तो अगेन फैक्टराइजेशन नहीं होगा तो टी का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस का B plus minus root over B square, B square कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर माइनस एट का स्क्वायर माइनस का फोर ए सी करेंगे तो माइनस का फोर डिवाइड बाई कितना टू, तो this will be equal to eight plus minus root over sixty divide by two. At least यहाँ से भी कोई अच्छा आंसर ही नहीं आ रहा है। तो ये कितना जाएगा आपका eight plus minus two root over fifteen हो जाएगा होल डिवाइड बाई टू। तो टू से टू को कैंसिल आउट करेंगे तो this will be four plus minus root over fifteen. अब टी क्या था, टी था टेन एक्स बाई टू, तो आपके टेन एक्स बाई टू के दो वैल्यूज आ गए, टेन एक्स बाई टू के दो वैल्यूज आ गए, एक तो आ गया four plus root over fifteen, एक आ गया four minus root over fifteen. अब इसमें से क्या दोनों पॉजिटिव है, एक आ गया four plus root over fifteen, हाँ ये भी पॉजिटिव है, और four minus root over fifteen, अगर ये सिक्सटीन होता तो फोर होता, ये दोनों के दोनों पॉजिटिव है। फोर प्लस पंद्रह चौके साठ, ये तो दोनों में से कोई भी हो सकता है। क्या देख रखा है, x lies in quadrant two, तो क्वाड्रेंट टू में हमारा टेन जो होगा वो क्या होगा, निगेटिव होगा, तो ये तो निगेटिव तो कोई नहीं आ रहा है, क्या गलती हो रहा है। Four plus root over fifteen, four minus का रूट ओवर फिफ्टीन, माइनस का b plus minus root over b square minus four a c divide by two, two से फोर प्लस, अच्छा अच्छा एक मिनट, नहीं नहीं उससे कोई लेना देना नहीं है। एक्स ऐसे क्वाड्रेंट में कौन सा दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है हमारे पास क्वाड्रेंट टू में, एक्स अगर क्वाड्रेंट टू में है हमारे पास तो इसका मतलब कि एक्स जो है वो पाई बाई टू से लेके और पाई तक जा रहा है, तो हमारे पास एक्स बाई टू जो होगा वो कहाँ से जाएगा, हमारे पास एक्स बाई टू जो होगा this will be, ये आ जाएगा आपका पाई बाई फोर से पाई बाई टू, तो पॉजिटिव होगा और पॉजिटिव दोनों ही आ रहा है।
Four plus root over fifteen भी, four minus root over fifteen भी आ रहा है। क्या गलत कर रहे हैं? वेट।